तो दोस्तों, थालापति विजय सर की द गोट फिल्म को रिलीज हुए आज पूरे छः दिन हो चुके हैं और इस छः दिन का ऑफिशियल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आ चुका है। तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि द गोट फिल्म ने छः दिन में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से कितने करोड़ रुपए कमा लिए हैं और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि Stree 2 फिल्म ने 27 दिन में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से कितने करोड़ रुपए कमा लिए हैं। और बात करेंगे आज रिलीज हुई जूनियर एनटीआर सर और Janhvi Kapoor starrer film Devara part one के ट्रेलर के बारे में। तो वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे Stree 2 फिल्म की 27 दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से चौंसठ करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई की थी और इस तरह से इस फिल्म का 25 दिन का total net India box office collection पाँच सौ इक्यावन करोड़ चौवालीस लाख रुपया हो चुका था। और आपको बता दें कि शाहरुख खान सर की पठान फिल्म ने 25 दिन में 543 करोड़ 22 लाख रुपए की कमाई की थी। तो दोस्तों, Stree 2 फिल्म ने 25 दिन की total net India box office collection के मामले में शाहरुख खान सर की पठान फिल्म को पीछे कर दिया है। तो इस फिल्म ने कल अपने छब्बीसवें दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से तीन करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई की थी और ये फिल्म आज अपने सत्ताईसवें दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से तीन करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की है। तो इस तरह से इस फिल्म का 27 दिन का total net India box office collection पाँच सौ अंठावन करोड़ चौंतीस लाख रुपया हो चुका है। तो वही world wide box office collection सात सौ पंचानवे करोड़ चालीस लाख रुपया हो चुका है और इस फिल्म का बजट सिर्फ 40 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों, Stree 2 film box office पे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हो चुका है। और आपको बता दें कि इस फिल्म को रिलीज हुए आज पूरे 27 दिन हो चुके हैं, फिर भी दर्शक थिएटर्स में इस फिल्म को देखने के लिए जा रहे हैं। पर दोस्तों, अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको ये फिल्म कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो ही दोस्तों, बात करें थालापति विजय सर की द गोट फिल्म की छः दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे इस फिल्म की north India box office collection के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन तीन करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई की थी। तो ही दूसरे दिन दो करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए की, तो ही तीसरे दिन तीन करोड़ बहत्तर लाख रुपए की, तो ही चौथे दिन चार करोड़ नौ लाख रुपए की, तो ही कल पांचवें दिन एक करोड़ बासठ लाख रुपए की। और इस तरह से इस फिल्म ने पाँच दिन में सिर्फ हिंदी लैंग्वेज से ही पंद्रह करोड़ ग्यारह लाख रुपए की कमाई कर ली थी, जिसके बारे में इस फिल्म के मेकर्स ने आज एक पोस्टर शेयर करके दर्शकों को बताए हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो ही दोस्तों, बात करें इस फिल्म की छः दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों, आपको बता दें कि इस फिल्म का चार दिन का total net India box office collection एक सौ चौवालीस करोड़ रुपया हो चुका था। तो ही इंडिया ग्रॉस कलेक्शन एक करोड़ बिरानवे लाख रुपया हो चुका था और इस फिल्म ने चार दिन में ओवरसीज से 128 करोड़ रुपए कमाए हैं। तो इस तरह से इस फिल्म का चार दिन का total world wide box office collection दो सौ संतानवे करोड़ बिरानवे लाख रुपया हो चुका था। और ये फिल्म कल अपने पांचवें दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 14 करोड़ 75 लाख रुपए की कमाई की थी। और ये फिल्म आज अपने छठे दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 13 करोड़ 34 लाख रुपए की कमाई की है। तो इस तरह से इस फिल्म का छः दिन का total net India box office collection एक सौ बहत्तर करोड़ नब्बे लाख रुपया हो चुका है। तो ही इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 200 करोड़ रुपया हो चुका है। और वही बात करें इस फिल्म की छः दिन की total world wide box office collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने छः दिन में दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से 380 करोड़ 45 लाख रुपए की कमाई कर ली है और इस फिल्म का बजट 400 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों ये फिल्म अब बॉक्स ऑफिस पे बहुत ही जल्द सुपरहिट हो जाएगी। और आपको बता दें कि ये फिल्म भी दर्शकों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है और इस फिल्म के Review भी बहुत ही अच्छे आए थे। तो दोस्तों अगर आपने इस फिल्म को देखा है तो आपको ये फिल्म कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो ही दोस्तों बात करें आज रिलीज होने वाली Devara Part 1 फिल्म के ट्रेलर के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म में junior NTR sir, Saif Ali Khan sir, Janhvi Kapoor ji और प्रकाश राज जैसे बेहतरीन स्टार इस फिल्म में नजर आने वाले हैं। और इस फिल्म का बजट 300 करोड़ रुपया है। और इस फिल्म के ट्रेलर को आज शाम के पाँच बज के चार मिनट पे टी सीरीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे रिलीज कर दिया जाएगा। और ये फिल्म इसी 27 सितंबर को थिएटर्स में रिलीज होने वाली है। और जिस तरह से इस फिल्म को देखने के लिए दर्शकों में क्रेज बना हुआ है, इस हिसाब से ये फिल्म अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से 50 करोड़ रुपए की ओपनिंग लेने वाली है। तो ही पूरे दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से 100 करोड़ रुपए से भी ज़्यादा की। तो दोस्तों अगर आप लोग इस फिल्म के ट्रेलर को अभी तक नहीं देखे हैं तो जाकर देख सकते हैं, क्योंकि मैं जब तक इस वीडियो को अपलोड करूंगा तब तक शाम के पाँच बज गए होंगे। तो अगर आप सभी लोगों ने Devara Part 1 फिल्म के ट्रेलर को नहीं देखे हैं तो जाकर देखिए, टी सीरीज के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे रिलीज हो चुका होगा। और अगर आप लोग पहले से ही इस फिल्म के ट्रेलर को देख चुके हैं तो आपको इस फिल्म का ट्रेलर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं कल के वीडियो में।